Hello दोस्तों, आप सभी लोग कैसे हो और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है rashmisachan। उम्मीद है आप वीडियो पसंद कर रहे हैं। सो आज की इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा अगर पसंद आए तो, और ट्राई कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ये बिल्कुल फ्री है और आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए फटाफट हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
दोस्तों, केला हम सब के घर में लगभग हमेशा ही आता है और सभी को केला बहुत पसंद होता है, लेकिन इनकी ये प्रॉब्लम होती है कि जब भी हम केला ख़रीद कर लाते हैं तो एक दर्जन, दो दर्जन, डेढ़ दर्जन, यानी कि काफ़ी ज़्यादा केले लाए जाते हैं ताकि पूरे परिवार के लिए एक बार में हो सकें। साथ ही साथ ये बहुत जल्दी गल जाते हैं, ये इनकी बड़ी प्रॉब्लम होती है, इसलिए हम केलों को ज़्यादा टिका नहीं सकते हैं। तो आज हम करेंगे इसमें बहुत ही साधारण सा नुस्खा, इसकी वजह से केले ज़्यादा लंबे समय तक फ्रेश रहेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास है पहला जो नुस्खा मैं करने वाली हूँ वो ये है कि ये एल्यूमिनियम फॉइल है, सभी के घर में होती है। आजकल खाना वगैरह पैक करने, टिफ़िन पैक करते हैं तो इसमें हम खाना लपेट देते हैं या फिर और भी कई तरह के इसके इस्तेमाल होते हैं। तो इसका एक ऐसे लंबा सा टुकड़ा आपको फाड़ लेना है और ऊपर जहाँ से केले का जो ये डंठल होता है मोटा सा जुड़ा हुआ, जहाँ से हम केलों को काट काट करके अलग करते हैं या पेड़ से काट करके भी ये डंठल अलग किया जाता है, अच्छी तरह से इसे हम रैप कर देंगे उस डंठल को और अच्छे से दबा देंगे। इस तरह से केले रखने में ये लंबे समय तक टाइट रहते हैं। इसके साथ ही साथ केलों को आप जब भी रखें, इनकी रखने की पोजीशंस पे भी डिपेंड करता है कि आप कैसे रख रहे हैं, तो केले जल्दी से नहीं गलते हैं। इसे अच्छी तरह से बांध देना है। आप चाहे तो इसे थोड़ा धागे से भी बांध सकते हैं और ज़्यादा टाइट करने के लिए। अब आपको इसे ऐसे रखना है जैसे मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। ये आपका बिल्कुल सही तरीका है। यूजुअली हम ऐसे रखते हैं, दुकान में भी ऐसे मिलते हैं, जो कि तरीका सही नहीं है। तो ये था हमारा पहला नुस्खा। चलिए दूसरा भी देख लेते हैं। अब एल्यूमिनियम फॉइल सभी के घर पे तो नहीं होती है, लेकिन प्लास्टिक तो घर घर में आजकल मिलती है। प्लास्टिक को लेना है इस तरह से, एक पन्नी को, पॉलीथीन को, और ऐसे अच्छे से लपेट देना है जिससे कि जो इसकी गैसेस हैं वो रिलीज़ ना हो पाए डंठल के पास से। अब किसी धागे की सहायता से या इस तरह का एक रिबन ले लीजिए, उससे इसे टाइट कर दीजिए। बस हो गया सिंपल सा हमारा काम। इस तरह से भी आप रख सकते हैं और इसे भी उसी तरीके से रखना है जैसे मैंने बताया था, ऐसे रखना है आपको जिस भी बास्केट वगैरह में रखते हैं। और इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपके पास बंच नहीं है, यानी कि इस तरह से केले का गुच्छा नहीं है, सिंगल सिंगल केले हैं, तो आप इन केलों में भी इसी तरह से सिंगल केले में या तो एल्यूमिनियम फॉइल या फिर प्लास्टिक इस तरह से, यानी कि पॉलीथीन भी लपेट सकते हैं। तो ये था आज का हमारा नुस्खा केलों के बारे में, और इसके साथ ही साथ केलों को फ्रिज में ना रखें। उम्मीद है आप इसे ट्राई करेंगे, एक बार आजमा करके देखिए आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट के थ्रू बताइए। वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।